हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि safety यानी कि क्या होता है, फिर उसके बाद हम जानने वाले हैं कि safety क्यों इंपॉर्टेंट है और फिर उसके बाद हम जानेंगे कि safety की जिम्मेदारी किसकी होती है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि safety यानी कि क्या होता है। safety यानी कि वर्क प्लेस में जो भी हजार्ड्स होते हैं या फिर जो भी रिस्क होते हैं उससे प्रोटेक्शन मिलना यानी कि safety. और ये जो safety है ये सभी के लिए होती है और सभी एम्प्लॉय की हेल्थ एंड safety जो है वो इक्वली इंपॉर्टेंट होती है। तो चलिए अब जानते हैं कि safety क्यों इंपॉर्टेंट होती है। तो उसमें सबसे पहला पॉइंट है कि सभी एम्प्लॉय की हेल्थ को प्रोटेक्ट करना, इसलिए safety इंपॉर्टेंट होती है। फिर उसके बाद है कि सभी वर्कर्स की जो वेल बीइंग है उसको इंश्योर किया जा सके। फिर उसके बाद है कि ऑर्गेनाइजेशन में पॉजिटिव कल्चर जो है वो प्रमोट हो सके। फिर उसके बाद है कि safety इसलिए इंपॉर्टेंट होती है ताकि जो भी एक्सीडेंट और इंसिडेंट प्रिवेंशन है उसको हम इंश्योर कर सके। फिर उसके बाद है कि लॉस प्रिवेंशन में मदद हो सके। फिर उसके बाद है कि ऑर्गेनाइजेशन की जो ग्रोथ है और जो भी डेवलपमेंट है उसको भी इंश्योर किया जा सके। फिर उसके बाद है कि कंपनी की कंटिन्यूअल इंप्रूवमेंट को इंश्योर किया जा सके। तो ये जो सारे पॉइंट्स है इसके लिए safety बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। चलिए अब जानते हैं कि safety की जिम्मेदारी किसकी होती है। तो कंपनी में या फिर ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उन सभी को साइट की जो भी safety गाइडलाइंस है उसको फॉलो करना है। फिर उसके बाद है कि कंपनी का जो भी एम्प्लॉयर है या फिर कंपनी में जितने भी एम्प्लॉय है वो सभी इक्वली रिस्पॉन्सिबल होते हैं साइट पर safety कल्चर जो है वो इंश्योर करने के लिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा कि safety यानी कि क्या होता है और safety जो है वो क्यों इंपॉर्टेंट होती है, और फिर उसके बाद हमने जाना कि safety किसकी जिम्मेदारी होती है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।